सब लोग लगा लिए हैं सवाल ना ठीक है चलो पहला सवाल लगाओ बिटा रूपा मोहन ने कितने रूपे की चीनी खरीदी आप सवाल लगा के तब लिखी क्या लिख रही है आप पहले सवाल को लगाए हाँ चालिस गुड़े पांच चालिस रूपे के हिसाब से कितनी चीनी लिया था कितने किलो पांच किलो लिया था तो उसके लिए हमें पांच किलो का जब दाम निकलना होगा तो हमें चालिस में क्या करना होगा पांच से सब लोग ध्यान से देखो तो आपको जो भी गुड़ा करने पे मिलेगा उतने की ही चीनी किसने खरी दी मोहन ने तो आप उत्तर लिखेंगे मोहन ने चार पच्चे बीस यानि दो सव रुपे की क्या खरी दी चीनी रुपा के लिए ताली बजाईए बहुत अच्छा सवाज अब दूसरा सवाल है मोहन को कितने रुपे कम मिले ठीक है अश्वनी आपको समझ में आ रहा है दूसरा वाला सवाल कितने रुपे कम मिले चलिए लगाए रुपा को लगा लेने दीजिए उसके बाद मोहन ने, हाँ, साइड हो जाओ रुपा बेटा, खरीदी थी, good, very good, मोहन ने 200 रुपे की चीनी खरीदी थी, बहुत अच्छा उत्तर लिखा रुपा ने, good, चलो अश्वनी, दूसरा सवाल बेटा लगाओ, मोहन को कितने रुपे कम मिले, तो आप कैसे लगाएंगे इसको, ल आप क्या करेंगे, पहले टोटल कितने रुपे उसके पास थे? 500, good, 500 लिखिए, ठीक है, 500 में से, वह चीनी कितने के लिए? 200, क्या करेंगे 500 में से? घटा देंगे, good, घटा दीजिए, जितना आरा फिर मुझे बताईए कि कितना बचरा है? कितना बचरा है बटास्वनी? 300, 500 में से 200 घटाएंगे, तो कितना बचेगा? 300, लेकिन 300 रुपे तो उसको कम मिले नहीं थे, क्योंकि दुकान दान ने उसको कितने रुपे दिये थे? 200, तो अब आप क्या करेंगे? 300 में से कितना घटाएंगे? 200, घटाएंगे, जो दुकान दार दिया उसको भी आप घटाएंगे, तब आपको पता चलेगा कि आपको कितने कम मिले हैं, ठीक? तो आपको जब 200 मिल गए तो उसमें से, 300 में से आपको 200 घटाने हैं, सबको समझ में आ रहा है? हाँ? मुह से बोलो मुड़ी ही लाने से काम नहीं चलता, मुह नहीं है क्या? मुह से बोलो शिवाम, समझ में आ रहा है? अब आप उत्तर लिखेंगे मौहन को 100 रुपे दुकानदार ने कम दिये, ठीक है? लिख दिजिए, दुकानदार ने हो गया स्वनी बेटा? दुकानदार ने साइट हो जाओ दिया, हाँ, गुल दुकानदार ने मौहन को 100 रुपे दिया, गुल चलो, नेट्स सवाल है, दुकानदार को मौहन, अस्वनी के लिए भी ताली बजा दो ताली तेज से बजाओ, ताली भी नहीं बज रही है, हाँ, गुल मैं दुकानदार को मौहन को इतरे लुपे देने चाहिए थे, मैं 500 में से 200 घटा देंगे क्यों 200 घटाएंगे आप? तो आपको कितने मिले? अब उत्तर आप कैसे लिखेंगे इसका? दुकानदार को मौहन को 300 घटाएंगे पूरे देने चाहिए थे, बेरी गुर्षा बाद, देव के लिए भी ताली बजा दो लिख लो, लिख हो गया बेटा? दुकानदार को मौहन को 300 घटाएंगे देने चाहिए? ठीक, समझ में आया देव? चलो देव के लिए भी क्लैपिंग करो तेज से अब बाक्ति इसको नहीं आ रहा था वह इसको नोट कर लेंगे ठीक है?